भोपाल और ग्वालियर में अटल जी की स्मृति में बनाए जाएँगे भव्य स्मारक। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सीएम हाउस पर आयोजित पत्रकार वार्ता में दी जानकारी। प्रदेश की सात स्मार्ट सिटी में अटल जी के नाम से बनेगी विश्व स्तरीय लाइब्रेरी। अटल जी की स्मृति में तीन राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करेगी राज्य सरकार। पत्रकार वार्ता में जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री ने पत्रकारिता, सुशासन और कविता के क्षेत्र में सम्मान देने की कही बात। भोपाल की ग्लोबल स्किल पार्क का नाम भी होगा अटल जी के नाम पर। भोपाल के हबीबगंज स्टेशन का नाम अटल जी के नाम पर करने का प्रस्ताव रेलवे मंत्रालय को भेजेगी राज्य सरकार। केंद्रीय रेल मंत्री से नाम परिवर्तन के संबंध में करेंगे मुख्यमंत्री विचार। बाढ़ प्रभावित केरल को मुख्यमंत्री ने की 10 करोड़ रुपए की सहायता देने की घोषणा। संकट की घड़ी में केरल का साथ देने के लिए की प्रदेशवासियों से अपील। मुख्यमंत्री राहत कोष में केरल सहायता के नाम से कर सकते हैं राशि जमा। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वी एल कांताराव ने रिटर्निंग अधिकारियों और सहायक रिटर्निंग अधिकारियों के लिए आयोजित परीक्षा व्यवस्था का किया अवलोकन। परीक्षा के संबंध में दिए आवश्यक निर्देश। विश्व हिंदी सम्मेलन का मॉरिशस में रंगारंग शुभारंभ। 18 से 20 अगस्त तक आयोजित सम्मेलन की मुख्य विषय वस्तु वैश्विक हिंदी और भारतीय संस्कृति पर केंद्रित। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने हिंदी को वैश्विक पटल पर उभारने के लिए भारतीय समुदाय से योगदान देने का किया आह्वान। विश्व हिंदी सम्मेलन के शुभारंभ पर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को दी गई श्रद्धांजलि। हिंदी को विश्व में पहचान दिलाने में वाजपेयी जी की भूमिका को किया गया प्रतिपादित। दतिया जिले में पार्थिव शिवलिंग निर्माण और महारुद्राभिषेक कार्यक्रम में शामिल हुए उच्च शिक्षा मंत्री जयभान सिंह पवैया, जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा सहित कई स्थानीय जनप्रतिनिधि भी रहे उपस्थित। रक्षाबंधन से लेकर पितृपक्ष तक फेस्टिवल सीजन को देखते हुए रेलवे चला रहा है स्पेशल ट्रेन्स। भोपाल से रीवा, मुंबई, दिल्ली, पटना, पुणे सहित आठ शहरों के लिए चलेंगी कुल पंद्रह विशेष ट्रेन। प्रदेश के 33 जिलों में अब तक हुई सामान्य वर्षा, 13 जिलों को अब भी बेहतर बारिश का इंतजार। अगले 24 घंटों में जबलपुर, सागर, रायसेन, विदिशा, मंडला सहित कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट।
देवास जिले के सिंगावादा में नवीन शाला के भवन का स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री दीपक जोशी ने मेधावी विद्यार्थियों से करवाया भूमि पूजन। करीब एक करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली शाला में अत्याधुनिक शिक्षा सुविधा रहेगी मौजूद। प्रदेश में 25 अगस्त को बिजली के न्यायालयीन मुकदमे निपटाने के लिए आयोजित होगी विशेष लोक अदालतें। पंजीबद्ध श्रमिकों, कर्मकारों की उपस्थिति में निपटाए जाएँगे बिजली के न्यायालयीन मुकदमे। प्रमुख सचिव ऊर्जा आईसीपी केशरी ने दिए निर्देश। भोपाल स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में अगले माह से शुरू हो सकता है कार्निया ट्रांसप्लांट। एम्स में आई बैंक किया गया तैयार, ट्रांसप्लांट के लिए 40 लोगों की सूची की गई तैयार। इंडोनेशिया में 18वें एशियन गेम्स का हुआ रंगारंग शुभारंभ। भारत के 571 सदस्यीय दल ने उद्घाटन समारोह में किया मार्च पास्ट। स्पर्धा में 45 देशों के करीब 11,000 खिलाड़ी पदक के लिए कर रहे हैं मशक्कत। और नॉटिंघम टेस्ट की पहली पारी में भारत ने बनाए 6 विकेट पर 307 रन। विराट कोहली और अजिंक्य रहाणे के बीच हुई एक सौ उनसठ रनों की साझेदारी। करियर के 23वें शतक से चूके कप्तान विराट, ऋषभ पंत को मिला डेब्यू का मौका।